अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब खैरियत से होंगे। तो चलें जी, Hamna's kitchen में आज हम बना रहे हैं चटखारा चिकन। यहाँ पे मैंने वन के जी से ज़्यादा चिकन लिया है, जिसमें मैंने एक लेमन जूस डाला है, एक टीस्पून मैंने नमक डाला है, हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी डाली है, one tablespoon ginger, one tablespoon garlic add कर देंगे और इसको हाथ से अच्छी तरह मिक्स करेंगे, क्योंकि ये मैरिनेशन चम्मच से नहीं होनी, इसलिए इसको अच्छे तरीके से हाथ से ही मिक्स करेंगे ताकि मसाला जो है वो अच्छी तरह चिकन में अब्ज़ॉर्ब हो जाए। तो चलें जी, यहाँ पे हमने अपना चिकन अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे हम एक मसाला तैयार करेंगे। थोड़ी सी ली है मैंने सूखा धनिया, थोड़ा सा लिया है, थोड़ी सी काली मिर्च ली है, दो मैंने दालचीनी के टुकड़े लिए हैं और दो मैंने लौंग डाले हैं और तीन चार मैंने सब्ज़ इलायची डाली है। हाफ़ टी स्पून मैं यहाँ पे पपरिका पाउडर लूँगी और एक टीस्पून मैंने लाल मिर्च का पाउडर लिया है और इस तमाम मसाले को हम ग्राइंड कर लेंगे। तमाम मसाले को ग्राइंड करने के बाद इसमें मैंने आठ दस जवे लहसुन के लिए हैं और वो इसमें ऐड करके दोबारा से हम इस मसाले को ग्राइंड कर लेंगे। बहुत ही मज़े का मसाला तैयार होता है, ये आपको मैं बताऊंगी जब आपने ऐड करना है। तो चलें जी, स्टार्ट करते हैं। चिकन जो हमने मैरिनेट कर लिया था उसको तकरीबन हमने तीस मिनट के लिए मैरिनेट करना है। यहाँ पे जी एक बड़े साइज़ की मैंने प्याज कटिंग कर ली है। पैन में ऑयल गर्म हो गया तो मैंने उसमें प्याज डाल दी है। प्याज को आपने इतना हल्का गोल्डन ब्राउन करना है, ज़्यादा गोल्डन नहीं करना। इस चिकन में हमने टमाटर नहीं डालना, ये बगैर टमाटरों के ही बनता है।
जैसा कि आपको पता है रमज़ान शरीफ भी आ रहा है, आप ये अफ्तारी में भी बनाएं क्योंकि इतना इसमें ऑयल भी नहीं डलता और बहुत इजी और झटपट रेसिपी बन जाती है।
लेमन जूस।
कोई अचानक से मेहमान आ जाए तो तब भी बंदा ये आराम से इजीली फ़टाफट बना सकता है। मैरिनेट आप अगर तीस मिनट नहीं भी करते तो कोई बात नहीं, आप सिर्फ दस पंद्रह मिनट भी कर सकते हैं। चलिए जी, यहाँ पे हमारा प्याज जो है वो हल्का गोल्डन हो गया था। अब हम इसमें जो चिकन हमने मैरिनेट करके डाला रखा हुआ था वो डाल देंगे और इसको अच्छे से हिला लेंगे। पानी आपने इसमें ऐड नहीं करना क्योंकि चिकन जो है ना वो जल्दी गल जाता है और ये हमने तीस मिनट पहले जो है वो मैरिनेट भी किया हुआ था। जब इसके ऊपर हम कवर करेंगे तो पानी जो है वो चिकन जो है वो अपना पानी रिलीज़ करेगा तो चिकन उसी में ही गल जाएगा। जब दस पंद्रह मिनट के बाद देखें हमारा चिकन काफ़ी टेंडर हो चुका है। अब जो हमने मसाला बनाया था गार्लिक के साथ वो हम इसमें ऐड कर देंगे। बहुत ही कम मसालों से ये तैयार होता है और इस मसाले की इतनी अच्छी खुशबू आती है, बहुत ज़्यादा मज़े की खुशबू आती है। ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा और ये बहुत इजी और झटपट बनने वाली रेसिपी है। कभी अचानक घर में मेहमान आ जाते हैं रमज़ान शरीफ में, आप अफ्तारी के टाइम पे बनाएं, बहुत ही जल्दी और झटपट बन जाती है। पाँच मिनट के लिए इसको कवर कर दें।
और यहाँ पे देखें अभी तक चिकन जो है जो अपना पानी रिलीज़ किया हुआ है वो इसको अच्छी तरह आपने इस पानी को ड्राई कर लेना है। और एंड पे आपने डालना है एक लेमन जूस। लेमन जूस डाल के आपने अच्छी तरह इसको भून लेना है ताकि जो हमारे चिकन में भी थोड़ी बहुत कसर है वो भी चिकन हमारा गल जाए और हमारा मसाला भी जो है अच्छे से पक जाए। बहुत कम मसालों से ये chicken roast तैयार होता है और बहुत ही मज़े का तैयार होता है। अब हम इस पर धनिया डाल देंगे और हमारा चिकन जो है वो रेडी है। देखिए जी, मज़ेदार हमारा चिकन तैयार हो गया। कल आपको मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें दे इजाज़त। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।